हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिप्सम प्लास्टर के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जिप्सम प्लास्टर जो होता है और जो सीमेंट बेस्ड प्लास्टर होता है उसमें अगर सबसे अच्छे हम प्लास्टर की बात करें तो जो जिप्सम प्लास्टर होता है वो ज़्यादा बेटर होता है। तो देखिए, ये जो सीमेंट बेस्ड प्लास्टर होता है उससे ज़्यादा अच्छा क्यों होता है और क्या इसके एडवांटेज है, क्या इसके डिसएडवांटेज है, आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हुए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जो इसमें पहला पॉइंट आता है वो है कॉस्ट के अकॉर्डिंग। तो जो जिप्सम प्लास्टर है अगर हम उसे करवाते हैं तो मटेरियल और लेबर के साथ में अगर इसके कॉस्ट को जोड़ा जाए तो वो आपको 25 से 30 रुपये स्क्वायर फीट पड़ता है। यहाँ पे जो जिप्सम प्लास्टर है उसका आपको एक फ़ायदा और ये देखने के लिए मिलता है कि जो हम जिप्सम प्लास्टर कराते हैं उसमें आप अपना जो नेक्स्ट एम्प्लॉयमेंट है, यानी कि अगर आप पेंट पुट्टी करवाना चाहते हैं तो उसे आप दो से तीन दिन के बाद में करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप वहीं जो है सीमेंट बेस्ड प्लास्टर करवाते हैं तो इसमें आपको क्यूरिंग के लिए कम से कम दस दिन का टाइम लगता है, लेकिन इसमें आपको ये नहीं करना पड़ता है। अब दूसरा बात कर लेते हैं हीट कंजप्शन जो है उसमें आपको क्या फ़ायदा मिलता है। तो देखिए, जो सीमेंट बेस्ड प्लास्टर होता है वो सीमेंट उसमें इंक्लूड होने के कारण क्या है, उसमें उससे हीट रिड्यूस होती है और इस वजह से आपको इसमें क्यूरिंग भी करनी पड़ती है। लेकिन जो जिप्सम प्लास्टर होता है ये आपके रूम के जो टेम्परेचर है उसे भी कम करता है, यानी कि जो हीट कंजप्शन है वो पूरी तरीके से कम कर देता है। तो सबसे ज़्यादा बड़ा एडवांटेज तो आपको ये मिलता है कि जो आपके यहाँ जो गर्मी की समस्या होती है, अगर आप बाहर के टेम्परेचर को देखते हैं तो उसके अपेक्षा आपके जो रूम का टेम्परेचर है वो आपको आठ से दस डिग्री कम ही देखने को मिलेगा। अब इसमें जो तीसरा पॉइंट आता है वो क्रैक को लेकर। देखिए, जो सीमेंट बेस्ड प्लास्टर होता है उसमें क्या श्रिंकलेज क्रैक्स जो होते हैं ये आपको देखने मिलते हैं, या कहीं कहीं पे आपको जो हेयर लाइन क्रैक है वो आपको देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन जो जिप्सम प्लास्टर होता है इसमें आपको क्रैक की समस्या कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलती है। इसका कारण ये होता है कि कई जगह क्या होता है, जब हम सीमेंट बेस्ड प्लास्टर करवाते हैं तो उसमें क्या होता है, कहीं कहीं पे क्यूरिंग प्रॉपर तरीके से नहीं होने के कारण उसमें क्रैक जनरेट होते हैं। लेकिन जो जिप्सम प्लास्टर होता है इसमें आपको क्यूरिंग की कहीं भी ज़रूरत नहीं पड़ती। आप इसमें जिप्सम प्लास्टर कराने के बाद में दो से तीन दिन के बाद ही चाहे तो उसमें पेंट अप्लाई करवा सकते हैं, प्राइमर लगवा कर, यानी कि उसमें पेंट कर सकते हैं। और अगर आप इसमें पुट्टी नहीं भी करते हैं तो प्राइमर लगाकर आप सीधे पेंट को करवा के अपने काम को फिनिश कर सकते हैं, क्योंकि इसकी फिनिशिंग जो होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। अब इसमें जो अगला पॉइंट आता है वो है हैकिंग प्रोसेस का। देखिए, आपने ज़्यादातर देखा होगा कि जहाँ कंक्रीट के आपके बीम कॉलम होते हैं, यानी कि आपकी स्लैब होती है, वहाँ पे क्या करना पड़ता है कि आपको जो सीमेंट बेस्ड प्लास्टर है उसे करने के पहले वहाँ पे आपको हैकिंग करनी पड़ती है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। लेकिन जो जिप्सम का प्लास्टर होता है इसमें आप अगर इसे डायरेक्ट जो है कंक्रीट जहां आपका सरफेस होता है वहां भी डायरेक्टली इसे अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आपको किसी भी प्रकार की हैकिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर एक प्रकार से देखा जाए तो हैकिंग प्रोसेस में जो हमारे कंक्रीट के बीम कॉलम होते हैं, स्लैब होते हैं, उससे हम एक प्रकार का नुकसान ही पहुंचाते हैं। लेकिन जो जिप्सम का प्लास्टर होता है इसमें आपको हैकिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो ये इसका एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है। तो देखिए इस वीडियो में हमने सबसे पहले तो आपको जिप्सम प्लास्टर के एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में बता दिया। अब हम जान लेते हैं कि जो जिप्सम प्लास्टर है उसे किया कैसे जाता है, उसे करने का तरीका क्या है। देखिए सबसे पहले कि जैसा आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि ये पूरी दीवार पर आपको जिप्सम प्लास्टर देखने के लिए मिल रहा है, जिसकी जो फिनिशिंग है बहुत ही स्मूथ है। और अब बात कर लेते हैं कि इसे करने का सही तरीका क्या है। देखिए आप जो जिप्सम प्लास्टर है उसे दोनों तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अगर आपने अपने घर में प्लास्टर नहीं भी करवाया है तो भी आप इसे डायरेक्ट ब्रिक की जो वॉल होती है उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपने प्लास्टर करवा भी लिए तो भी आप इसे दीवार पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसको सबसे अच्छा तरीका अप्लाई करवाने का ये है कि अगर आप प्लास्टर नहीं करवाते हैं तो भी आप इसे डायरेक्ट जो है ब्रिक की वॉल पर अप्लाई करें। अगर कॉस्ट के अकॉर्डिंग बात की जाए तो आप इसे जब डायरेक्ट दीवार पर अप्लाई करवाते हैं तो उसमें आपका कॉस्ट कम ही लगता है। अब इसे अप्लाई करने का सही तरीका यह है कि जैसा कि आप इस दीवार में देख रहे हैं कि सबसे पहले गोली से लेवल करके इसमें लेवल की पट्टियाँ बना ली जाती है और इसके बीच में जिप्सम प्लास्टर को भर करके इसे जो फंटी होती है इसकी सहायता से फिनिश कर दिया जाता है। तो इसी प्रकार इसमें जो है छोटे-छोटे पैनल बनाए जाते हैं, उनके बीच में जिप्सम प्लास्टर को भर करके उसे बैक टू बैक फिनिश किया जाता है। तो कंप्लीट होने के बाद में जो है इसका लुक कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। जब इसे तीन से चार दिन सूखने में लगते हैं तो ये पूरी तरीके से आपको अपने कलर में यानी कि पूरी तरीके से आपको वाइट दिखने लगता है। और इसके ऊपर जो है आप डायरेक्ट प्राइमर करके पेंट भी करवा सकते हैं, अदरवाइज़ कई लोग जो है इसमें पुट्टी का काम भी करवाते हैं। अगर आप इसे लेबर कॉस्ट में देते हैं तो लेबर यानी कि जो मिस्त्री होता है इस काम को करने का दस से पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट चार्ज करता है। और अगर आप इस काम को विथ मटेरियल देते हैं तो इसका जो कॉस्ट है पच्चीस से तीस रुपये के आसपास में होता है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।